नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। आज के प्रोग्राम में बात करेंगे तुनिशा शर्मा के केस की। हर कोई जानना चाहता है कि आखिर तुनिशा शर्मा के केस में चल क्या रहा है और क्यों शीज़ान खान को जमानत नहीं मिल रही है। तारीख पर तारीख मिल रही है मगर जमानत का कहीं अता पता नहीं है। वहीं अगर परिवार की बात करें या फिर वकील की बात करें, दोनों ही मीडिया से कटे-कटे से नजर आते हैं। ये वही लोग हैं जो एक दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, ये वही लोग हैं जो एक दिन इंटरव्यूज़ करते थे। इंस्टाग्राम पर भी शीज़ान खान के बारे में, तुनिशा के बारे में कई बड़े-बड़े पोस्ट करते थे, बातें करते थे, मगर अब चाहे सोशल मीडिया के बारे में हो या फिर टीवी मीडिया के बारे में, कहीं भी ये नज़र नहीं आ रहे हैं। और ना केवल शीज़ान खान का परिवार या शीज़ान के वकील, बल्कि तुनिशा शर्मा के परिवार से भी कुछ ऐसा ही नज़र आ रहा है। फिलहाल बात करते हैं तुनिशा शर्मा के केस में शीज़ान खान की बेल के ऊपर। शीज़ान खान की बेल के लिए याचिका जो है वो अब वसई कोर्ट में दायर कर दी गई है। मुंबई हाई कोर्ट में इस पूरे केस की सुनवाई जारी थी। ये अनुमान लगाया जा रहा था कि मुंबई हाई कोर्ट ही इस पूरे मामले में सख्त कार्रवाई करेगा, शीज़ान को सजा मिलेगी, मगर ऐसा नहीं हुआ। जब पुलिस ने चार्जशीट को वसई कोर्ट में दाखिल किया तो अब एक बार फिर से जमानत याचिका को भी वसई कोर्ट में दाखिल कर दिया गया है। यानी कि यूं कह सकते हैं कि अब हाई कोर्ट से फिर ये मामला वसई कोर्ट में पहुंच चुका है। तेईस फरवरी का ये वो दिन है जब तुनिशा शर्मा के केस में चार्जशीट पर सुनवाई की जाएगी। चौदह फरवरी जिस दिन एफआईआर को रद्द करने की मांग पर सुनवाई की जाएगी और वहीं वसई कोर्ट से अभी तारीख मिलनी बाकी है जमानत याचिका को लेकर के। फिलहाल इस बारे में हम बात करेंगे कि आखिर जमानत क्यों शीज़ान खान को नहीं मिल रही है और क्या सज़ा शीज़ान को मिल पाएगी, क्योंकि तारीखें तो मिल रही हैं मगर ना तो जमानत मिल पा रही है और ना ही सज़ा मिल पा रही है। तो आखिर इस पूरे केस का आगे चल करके महीनों की बात करें या दिन की बात करें, कंक्लूजन क्या निकलेगा? मेरे साथ आज के प्रोग्राम में मौजूद है मेरी सहयोगी प्रज्ञा। प्रज्ञा, बहुत स्वागत है आपका।
जी अंकिता।
जी प्रज्ञा, देखिए आज के प्रोग्राम में बात ये करेंगे कि आखिर शीज़ान खान के मामले में कंक्लूजन क्या निकलेगा। तारीखें मिल रही हैं और बेल की बात करें तो बहुत दिनों से फैंस इसका इंतज़ार कर रहे थे कि आखिर शीज़ान खान के मामले में बेल क्यों नहीं मिल रही, बल्कि शीज़ान खान पर तो कोई आ, आ, के सबूत भी नहीं है। शीज़ान के खिलाफ कोई सबूत ना होने के कारण भी शीज़ान को बेल नहीं मिल रही। सज़ा की बात करें, तुनिशा शर्मा के फैंस, तुनिशा का परिवार ये जानना चाहता है कि शीज़ान को कौन सी सज़ा मिलेगी, मगर सज़ा भी नहीं मिल रही है।
हम्म।
तो आखिर इस पूरे केस को आप किस रुख की ओर जाते हुए देख रही हैं इस वक्त?
देखिए अंकिता, यहाँ पर अगर मैं बात करूं, लगातार देखने को मिल रहा है कि इस केस में ना तो कोई पुख्ता सबूत शीज़ान खान के खिलाफ अभी तक मिला है, ना ही शीज़ान खान के खिलाफ कोई भी ऐसा गवाह सामने आया है जिसकी गवाही के बाद ये दावा किया जा सके कि तुनिशा के निधन के लिए शीज़ान खान ही जिम्मेदार है। सिर्फ दलीलें सामने आ रही हैं, एक सीसीटीवी फुटेज सामने आया है जिसे काफी अहम सबूत माना जा रहा है, जिसके आधार पर यह कहा जा रहा है कि जब तुनिशा शीज़ान से मिलने के लिए जा रही थी मेकअप रूम में तो वो खुश थी, जब वो वापस आई तो काफी ज्यादा उदास थी, या यूं कहें कि उनके चेहरे पर किसी भी तरह का कोई एक्सप्रेशन नहीं था और सिर्फ एक इस सीसीटीवी फुटेज की वजह से ही शीज़ान खान को मुजरिम माना जा रहा है। हालांकि यहाँ पर सबूत इतने ज्यादा नहीं है। वहीं दूसरी ओर अगर बात करें, हमने कई ऐसे केसेस देखे हैं जिनमें जिसका भी निधन होता है वो जिसे भी जिम्मेदार ठहराना चाहता है वो उसके लिए अपना कोई आखिरी नोट छोड़ जाता है, कोई भी फोटो, कोई भी वीडियो, काफी ऐसे सबूत मिल जाते हैं। अगर एग्जाम्पल के तौर पर आप मुझसे पूछें तो यहाँ पर मैं वैशाली टक्कर के केस का जिक्र करना चाहूंगी, क्योंकि तुनिशा के निधन से तकरीबन दो महीने पहले की ही बात है। अक्टूबर के महीने में वैशाली टक्कर, जो कि काफी ज्यादा पॉपुलर एक्ट्रेस थी, कई फेमस सीरियल का हिस्सा वो रह चुकी थी, और अपनी सगाई से महज चार दिन बाद ही वैशाली टक्कर ने खुद अपने घर में खुद जान दे दी। यहाँ पर उन्होंने अपने पड़ोसी और एक्स बॉयफ्रेंड राहुल नवलानी और उसकी पत्नी दिशा नवलानी के खिलाफ यहाँ पर एक आखिरी नोट छोड़ा था, जिसमें सीधे सीधे उन्होंने बताया कि वैशाली को वो किस तरह से मेंटली टॉर्चर कर रहे थे, फिजिकली टॉर्चर कर रहे थे। तो ये सबसे बड़ा सबूत था, क्योंकि आखिरी नोट बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है, मतलब सबसे बड़ा सबूत माना जाता है। इसके बावजूद भी उस केस में राहुल नवलानी को जमानत मिल जाती है। मतलब आप ये देखिए कि कोर्ट चार्जशीट तक दाखिल होने का इंतजार नहीं करता और चार्जशीट दाखिल होने से पहले ही इस केस में राहुल नवलानी को जमानत मिल जाती है। वहीं दूसरी ओर अगर मैं बात करूं तो अभी तक तुनिशा शर्मा के केस में शीज़ान को जमानत नहीं मिल पा रही है, जो काफी ज्यादा शॉकिंग है कि यहाँ पर तुनिशा के केस में कोई ऐसा सबूत नहीं है, कोई गवाह नहीं है, फिर भी शीज़ान को जमानत नहीं मिल रही है, सिर्फ और सिर्फ तारीखें मिल रही हैं, जो कई तरह के सवाल खड़े कर रहा है कि आखिरकार क्या वजह है। दूसरी चीज अगर हम बात करें कि इस केस में कहीं ना कहीं पुलिस भी आ, कह सकते हैं कि लापरवाही तो नहीं, लेकिन जो कामयाबी पहले मिल जानी चाहिए थी, जो सबूत पहले कोर्ट के हाथ या पुलिस के हाथ लग जाने चाहिए थे, कोर्ट में पेश हो जाने चाहिए थे, वो अभी तक पुलिस के हाथ में नहीं लगे हैं। पुलिस खाली है अभी पूरी तरह से। यहाँ पर अगर बात करें तुनिशा के निधन को दो महीने का वक्त हो जाएगा इस चौबीस फरवरी को अगर मैं बात करूं, लेकिन यहाँ पर आप ये देखिए कि अभी तक तुनिशा के जो आखिरी कपड़े जो उन्होंने अपने निधन के दिन पहने थे, उनकी रिपोर्ट अभी तक नहीं आई। तुनिशा का फोन अनलॉक नहीं हुआ है। आखिरकार कौन है अली, कौन है शीज़ान की ये सीक्रेट गर्लफ्रेंड, इनकी आइडेंटिटी को लेकर भी पुलिस खामोश है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं पुलिस अगर और ज्यादा तफ्तीश करे, बारीकी से छानबीन करे, जांच पड़ताल करे, तो शायद इस केस को इतना लंबा ये नहीं खिंचा होता। अंकिता,
लेकिन प्रज्ञा, यहाँ पर हम जितना देख रहे हैं इस केस के बारे में कि तुनिशा शर्मा जो कि एक अदाकारा हैं, वो उनकी इस तरीके से जान चली जाती है। हालांकि नाम तो शीज़ान खान पर लगा ना, नाम तो बॉयफ्रेंड पर लगा। फिर हम अगर वैशाली टक्कर की बात करें तो उस केस में भी ऐसा ही था। प्रत्यूषा बनर्जी, इतना हाई फाई केस चला, एक अप्रैल का दिन तक किसी को विश्वास ही नहीं हो रहा था कि प्रत्यूषा इतना बड़ा कदम उठा सकती हैं। दिव्या भारती, उनका भी कुछ ऐसा ही हाल था। मतलब टीवी इंडस्ट्री हो या बॉलीवुड इंडस्ट्री, लेकिन अभिनेत्रियों ने अपनी अपनी जान दी है किसी या तो अपने पति के वजह से, अपने बॉयफ्रेंड के वजह से, अपने लिविंग रिलेशनशिप पार्टनर्स की वजह से। और उस केसेस में पुलिस कोई सबूत नहीं इकट्ठा कर पाई, कोई केस का कंक्लूजन नहीं निकला, कोई सज़ा नहीं मिली है। इतने पुराने केस हैं लेकिन फिर भी हाईफाई होने के बावजूद उनमें पुलिस कार्रवाई नहीं कर पा रही है।
हम्म।
चूक कहाँ हो रही है? क्यों इन अभिनेत्रियों को ही आ, अभिनेत्रियों की जान जाने के बाद क्यों इनके केस में इतनी बड़ी लापरवाहियां बढ़ती जा रही हैं, जबकि ये केस तो कई बार सामने आ चुके हैं।
जी बिल्कुल, देखिए काफ़ी ज़्यादा हैरान कर देने वाली बात है ये अंकिता, और आपने काफ़ी सही सवाल भी पूछा कि आखिरकार क्या वजह है, क्योंकि चाहे वैशाली टक्कर का केस हो, यहाँ पर बात करें जिया खान हो, प्रत्यूषा बनर्जी हो, जिस तरह से आपने दिव्या भारती का जिक्र किया, हालांकि दिव्या भारती के केस में तो अभी तक इस बात की भी पुष्टि नहीं हो पाई है कि उनका निधन हुआ है, उन्होंने खुद अपनी जान दी है, या फिर वो कोई हादसा है, या फिर किसी की साजिश की वजह से उनकी जान गई है, ये भी अभी तक कंफर्म नहीं हो पाया। जिसमें कहीं ना कहीं हमने अक्सर देखा है कि जो भी केस इतनी तेजी से सामने आते हैं, जिनमें लगातार कई अपडेट सामने आते हैं, फैंस लगातार इंसाफ की मांग करते हैं, लेकिन ये देखा गया कि जितनी तेजी से ये केस चर्चा में आते हैं उतनी ही तेजी से थम भी जाते हैं। चाहे जिया खान की अगर मैं बात करूं, मशहूर एक्ट्रेस थी, काफी फिल्मों में वो काम कर चुकी थी, अक्षय कुमार हो, आमिर खान हो, कई एक्टर्स के साथ काम कर चुकी थी, लेकिन हाँ बिल्कुल बिल्कुल काफी ज्यादा उन्हें सराहा भी गया।
और गजनी के लिए तो उन्हें काफी ज्यादा फेम मिला।
अमिताभ बच्चन जैसे, मतलब जिन्हें बिग बी कहा जाता है, उनके साथ भी काम कर चुकी थी, लेकिन ना तो उन्हें इंसाफ मिल पाया, ना प्रत्यूषा बनर्जी को इंसाफ मिल पाया है। वैशाली टक्कर का केस भी ऐसे ही दबता हुआ दिखाई दे रहा और अब तुनिशा शर्मा का केस भी। देखिए शीज़ान खान आरोपी है या नहीं वो कोर्ट डिसाइड करेगा, लेकिन कम से कम पुलिस तो किसी कंक्लूजन पर पहुंचे, पुलिस तो कोई ऐसा सबूत पेश करे जिससे कम से कम ये तो साफ हो कि शीज़ान खान मुजरिम है या बेगुनाह है। फैंस लगातार कंफ्यूज हो रहे हैं, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं न्यायपालिका पर सवाल उठ रहे हैं, पुलिस की कार्रवाई पर सवाल उठ रहे हैं, और शायद आने वाले वक्त में फैंस या फिर आम आदमी कोर्ट के फैसले पर, पुलिस की कार्रवाई पर अंकिता भरोसा ही नहीं कर पाएगा।
जी बिल्कुल, और इस पूरे केस में भले ही शीज़ान खान बरी हो जाए, उन्हें सजा ना मिले, मगर पुलिस को ये तफ्तीश करने की ज़रूरत है कि आखिर बॉलीवुड इंडस्ट्री हो या TelevisionIndustry. आखिर अभिनेत्रियों के साथ ऐसा क्यों हो रहा है? क्यों अभिनेत्रियों का केस ही इसी तरीके से दब जाता है? क्यों उनके केस में कोई सुनवाई नहीं होती? केवल प्रत्यूषा का केस नहीं है, केवल तुनिशा का केस नहीं है, ये उन महिलाओं की सुरक्षा के बारे में बात की जा रही है जो टीवी इंडस्ट्री में आती हैं, बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपना हाथ आजमाती है, लेकिन उसे मिलता क्या है ये हम सब जानते हैं। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। देखते रहें next9life।